आपको नाम से तो पता चल गया कि आप जो इंटरेक्शन कर रहे हैं, मानी आप जैसे क्वेश्चन पूछेंगे पैनल आपको आंसर देता रहेगा। इसकी कोई भी लिमिटेशंस नहीं है। टीचर्स जो इमेजिन करेगा या आप जो इमेजिन कर सकते हैं, इसके ऊपर आप सीधा ला के पढ़ा सकते हैं और आपका कार्य कर सकते हैं। तो आगे देखते हैं इसका Whiteboard का फीचर जो ज़्यादातर आजकल यूज़ हो रहा है और ट्रेडिशनल क्लासरूम को इसी वजह से ये लोग रिप्लेस कर रहे हैं। अब हम देखते हैं Whiteboard का ओवरव्यू। तो ये जो सॉफ्टवेयर है मेनली पढ़ाने के लिए यूज़ होता है। इसके अलावा आप काफ़ी सारी चीज़ें इसमें कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बैकग्राउंड कलर अभी ब्लैक है। मैं बीजी मानी बैकग्राउंड कलर में जा रहा हूँ, बीजी कलर यहाँ पे दिया गया है। ये सारे प्लेन बैकग्राउंड है। प्लेन बैकग्राउंड में आप देखेंगे तो ये वाइट है। मैं कंफर्म करता हूँ आपका बैकग्राउंड वाइट हो गया तो Whiteboard हो गया। इसके अलावा मुझे ग्रीन बोर्ड करना है, ब्लैक बोर्ड करना है, जो भी सिलेक्ट करूँगा मैं सीधा यहाँ से सिलेक्ट करके ऑप्शन दे सकता हूँ। यहाँ पे पिक्चर शेड है तो पिक्चर शेप्स में थोड़े से ऑप्शंस दिए गए हैं। उसके अलावा बीजी पिक्चर मानी बैकग्राउंड पिक्चर्स का ऑप्शन है। तो यहाँ पे आपका फोर लाइन जिसमें आप कर्सिव राइटिंग लिख सकते हैं, या फिर हिंदी लिखने के लिए डबल लाइन, या Gujrati लिखने के लिए, संस्कृत लिखने के लिए डबल लाइन का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। इसमें कस्टमाइज बैकग्राउंड भी आप रख सकते हैं। जैसे कि इसमें आप प्लस करके जाएंगे, आपको जो कस्टमाइज लोगो चाहिए वो आप यहाँ से सिलेक्ट करके अपने हिसाब से आप ला सकते हो। डाउनलोड में अगर कोई पिक्चर पड़ा है या कुछ भी, जैसे आप स्पोर्ट्स के टीचर हो और अगर आपको कबड्डी का या खो खो का ग्राउंड लगाना है तो सीधा आप यहाँ पे इंपोर्ट करके इसको बैकग्राउंड के रूप में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बैकग्राउंड पिक्चर्स में जाके कोई भी सिलेक्ट करके कंफर्म कर रहा हूँ। तो जैसे मैं कंफर्म करूँगा आपका बैकग्राउंड पूरा चेंज हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे सारे ऑप्शन दिए गए हैं, आप देखते हैं दोनों साइड आपको अलग-अलग ऑप्शन दिए गए हैं, यहाँ पे और यहाँ पे। इसके अलावा पेन टूल है, इरेजर है, शेप है, बीजी मानी बैकग्राउंड है, अंडू रिडू है, सिलेक्ट है, मल्टी फंक्शन मानी मल्टी फिंगर और क्लियर, इतने ऑप्शन आपको यहाँ दिख रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पे मेनू है, टूल से क्यूआर है और स्विच है। स्विच इसीलिए दिया गया है कि अगर लेफ्टी टीचर हो तो कोई लेफ्टी बंदा हो तो वो अपनी लेफ्ट साइड में रह के लिख सकता है, और राइटी बंदा हो तो राइट में वहीं रह के खड़े रह के अपने मेनू को स्विच कर सकता है। तो आप देख रहे हैं वहाँ का मेनू यहाँ, यहाँ का मेनू वहाँ जा सकता है। तो आपको बार बार यहाँ से वहाँ होने की ज़रूरत नहीं है। तो हम यहाँ से चालू करते हैं। जैसे हमने बैकग्राउंड सेलेक्ट किया, बैकग्राउंड के साथ में यहाँ पे पेन टूल दिया गया है। पेन टूल में पांच अलग-अलग ऑप्शंस हैं। ऊपर आप देखेंगे तो अलग-अलग साइज आपको देखने को मिलेगी। तो पहली तो जो दो साइज है वो हिंदी या फिर Gujrati या इंग्लिश, कोई भी लैंग्वेज उसको लिखने के लिए यूज़ होती है। जो थर्ड है वो आप आगे जैसे जाएंगे ऐसे थिन होता जाएगा। तो ये थर्ड है वो आपके मैथ्स टीचर्स यूज़ करते हैं जनरली, और फोर्थ और फिफ्थ एसएस और साइंस वाले यूज़ करते हैं, जिनको डायग्राम्स ज़्यादा दौड़ने होते हैं वो ये साइज़ का यूज़ करते हैं। तो अभी मैं आप यहाँ पे कुछ लिख के दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं कुछ लिख रहा हूँ, श्री हरि।
ओके, ये मैंने कुछ लिख दिया यहाँ पे। अभी आप देख रहे हो सारा का सारा रियल टाइम है, क्योंकि इसका जो रिस्पॉन्स टाइम है वो 0.5 मानी 5 माइक्रो सेकंड है। तो इससे इतना फास्ट है कि सारा रियल टाइम है। आप देख सकते हैं मैं जो भी लिख रहा हूँ पूरा रियल टाइम आएगा, कुछ भी लिख रहा हूँ आप देख सकते हैं वो सीधा रियल टाइम, कहीं पे भी आपको लेक देखने को नहीं मिलेगा। बाकी सब पैनल्स में क्या होता है कि उसका जीपीयू और सीपीयू इतना स्लो होता है या फिर रिस्पॉन्स टाइम इतना ज़्यादा हो जाता है कि आपको पूरा लेक देखने को मिलेगा। यहाँ पे रियल टाइम है, आप जैसे ही आपका पेन यूज़ करोगे आपके साथ में ये चीज़ चलेगा। और Android11 है तो आपको कुछ और देखना ही नहीं है। फिर यहाँ पे मल्टी फंक्शन मानी मल्टी फिंगर टच है, यहाँ पे आप 20 फिंगर से लिख सकते हैं। एंड्रॉयड में एकमात्र पैनल ऐसा है India में जो 20 फिंगर टच एनेबल है, बाकी सब लिखते हैं लेकिन एंड्रॉयड में आपको कोई दे नहीं सकता। एंड्रॉयड में जब 11वीं फिंगर आपकी चलेगी तब वो बोर्ड बंद हो जाता है, यूज़ नहीं हो पाता है। तो ये India का एकमात्र पैनल ऐसा है जो 20 फिंगर टच आपको एंड्रॉयड में भी देता है। हमारी कंपनी खास करके इसी पे फोकस कर रही है कि आपको एडिशनल कॉस्टिंग कैसे डाउन करे। तो OPS अगर आपको नहीं डालना है तो OPS का पार्ट अवॉइड करके आप सारे के सारे फीचर्स आपको एंड्रॉयड में दे रहे हैं। Active Play Store है तो आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, सीधा इस पे लिख सकते हैं। एनोटेशन का ऑप्शन है तो वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट पे सीधा लिख सकते हैं। स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन है। तो इतने सारे फीचर्स आपको एंड्रॉयड में दे रहे हैं कि आपको OPS पार्ट में जाने की जरूरत ना पड़े। तो आपका 20 फिंगर टच अभी एनेबल है, आप देख सकते हैं कि मैं बीसों बीस फिंगर से यहाँ लिख सकता हूँ। यहाँ पे मल्टी फंक्शन की जगह पे सिंगल फंक्शन का उपयोग है। मल्टी फंक्शन की जगह पे मैं जब सिंगल फंक्शन करता हूँ यानी सिंगल फिंगर टच करता हूँ तब क्या होता है, तो यहाँ से पहले तो मैं आपको ये मेनू दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको ऐड का ऑप्शन मिलेगा। ऐड मानी आपको पेजेस नए आते रहेंगे। वन बाई वन था, ये टू बाई टू है, ये थ्री बाई थ्री है। मानी कौन से पेज पे और कितने पेज ऐड किए, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। अभी मैंने बारह पेजेस ऐड किए। तो आप कोई भी पेज को किसी भी रूप में रूपांतर कर सकते हैं। जैसे कि आपका पहला पेज जो ब्लैक बोर्ड है, दूसरा Whiteboard करना है, तीसरा आपको ग्रीन बोर्ड करना है, चौथा आपको कोई कस्टमाइज करना है, तो सारे के सारे पेजेस आप अलग-अलग हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने बारह पेजेस ऐड किए, ऐसे अनलिमिटेड पेजेस आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के साथ में यहाँ पे आपको लिस्ट व्यू दिया गया है। लिस्ट करूंगा तो जितने भी पेजेस मैंने ऐड किए सारे के सारे मुझे दिखेंगे और साथ में स्क्रॉल दिखेगा, तो मैं कहीं पे भी घूम सकता हूँ। जैसे यहाँ पे लिस्ट में गया तो लिस्ट में मुझे यहाँ पे बारह का बारह पेज दिख रहा है। अब मुझे पहले पेज में जाना है, मुझे खाली स्क्रॉल डाउन करना है। मैं स्क्रॉल डाउन करूंगा, ये पूरे पेजेस मुझे यहाँ मिल गए। यहाँ पे पहला पेज दिखा रहा है, पहले पेज में जाना है तो वहाँ चलो। डिलीट करना है तो मैं यहाँ से या यहाँ से सीधा डिलीट कर सकता हूँ। इतने सारे पेजेस बढ़ गए तो यहाँ पे मैं पाँच पेजेस से ज़्यादा नहीं देख सकता। चार पेजेस परफेक्ट दिखते हैं, पांचवा थोड़ा आधा दिखता है। तो ग्रिड व्यू का ऑप्शन है, मैं यहाँ पे जाऊँगा, ग्रिड व्यू का ऑप्शन है, तो आपके यहाँ पे छः पेजेस, नीचे छः, छः दूनी बारह, छः तरी अठारह, छः चौक चौबीस, आपको जितना चाहिए उतना पेजेस यहाँ से सिलेक्ट करने के लिए आपको ग्रिड व्यू में ऑप्शन मिल जाएंगे। तो मैं यहाँ से पहले पेज में जाना चाहता हूँ, तो जब ज़्यादा पेजेस है तब आप इस व्यू का, ग्रिड व्यू का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। मैं पहले पेज पे वापस आ गया। तो इस हिसाब से इस साइड आपको नेक्स्ट और प्रीवियस का बटन भी दिया गया है। जैसे दूसरे पेज में जाना है, सेकंड पेज हो गया, फर्स्ट पेज में जाना है, फर्स्ट पेज प्रीवियस कर रहा हूँ, पहले पेज में आ गया। तो ये पूरा इस साइड से आपका मेनू यहाँ पे कवर होता है। मैं सेकंड पेज में इसीलिए आ रहा हूँ कि मैं आपको सिंगल फिंगर टच का ऑप्शन दिखा रहा था। तो मल्टी फंक्शन टच में अभी क्या होता है, मल्टी फिंगर टच होता है। तो जैसे ट्वेंटी फिंगर टच एनेबल है, मैं कुछ लिख रहा हूँ और मेरी उंगली दुख रही है, मेरी उंगली मैं यूज टू नहीं हूँ, तो मेरी ये जो लास्ट फिंगर है वो यहाँ पे टच हो रही है, तो दो दो साइड लिख रहा है, एक के साथ दूसरा भी लिख रहा है, तो ये गलती हो रही है। तो इसकी वजह से मेरे को इसको अवॉइड करना है, तो मैं क्या करूँगा, इसको सिंगल फिंगर में कन्वर्ट करूँगा। अब सिंगल फिंगर होने के बाद आप देखेंगे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ और साथ में मेरा उंगली भी यहाँ पे जा रहा है, लेकिन कहीं पे भी आपको मेरा दूसरा उंगली दिखाई नहीं देगा। तो सबसे बड़ा फायदा ये है, एक ऑप्शन ये हो गया। अब दूसरे दो ऑप्शन भी हम कर सकते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल मैं मैथ्स पढ़ा रहा हूँ, तो यहाँ पे मैंने कुछ लिखा और मेरा पेज खत्म हो गया, तो क्या करना है, तो यहाँ से तो अनलिमिटेड पेजेस में ऐड कर ही सकता हूँ। इसके साथ मैं सिंगल फिंगर टच करने के बाद ये कैनवास मोड में आ जाता है। कैनवास मोड में क्या करेंगे, इसको उठा के सीधा साइड में रखना है, यहाँ पे कुछ लिख सकता हूँ। उसके अलावा उसको उठा के साइड में रखो तो जितना मुझे लिखना है ऐसा अनलिमिटेड में लिख सकता हूँ। तो unlimited pages plus canvas mode, ये आप देख सकते हैं। मैंने इसको साइड में रखा तो ये मैं दूसरा पेज पे आ गया। अभी दूसरा पेज में मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। ये खत्म हो गया तो मैं इसको उठा के तीसरे पेज में रख सकता हूँ। इस हिसाब से मैं अनलिमिटेड लिख सकता हूँ, अनलिमिटेड कुछ भी ड्रॉ कर सकता हूँ। अब अगर मुझे सम है वो मैंने दो पार्ट में अलग अलग किया है, मुझे साथ में लाके उसको देखना है, कंपेयर करना है, तो क्या करूँगा, तो तीसरा ऑप्शन यहाँ काम आएगा। मैं इसको दोनों को यहाँ वापस ला देता हूँ, यहाँ पे इसको छोटा कर देता हूँ। जूम इन जूम आउट का ऑप्शन दे रहा है आपको, लेकिन ये सिंगल फिंगर जब है तभी ये एनेबल रहेगा। ध्यान रखिए, जब ये मल्टी फंक्शन है तब ये एनेबल नहीं रहेगा, तब ये नहीं रहेगा, तब सिर्फ लिखा जाएगा। लेकिन जब सिंगल फिंगर है तब ये जूम इन जूम आउट होगा। तो दोनों पेज अलग अलग थे, यहाँ पे लाके आप यहाँ पे रख के इसको दोनों को कंपेयर कर सकते हैं। इस हिसाब से मैं इसको कुछ भी कर सकता हूँ। ये थर्टी परसेंट तक छोटा होता है और थ्री हंड्रेड परसेंट तक बड़ा होगा। इसीलिए मैं पहले पेज में जा रहा हूँ। अब बाकी का जो ऑप्शन है मैं दिखता हूँ, दिखा रहा हूँ आपको। इरेजर टूल है, इरेजर टूल अपना तीन यूज होता है उसका। जैसे कि यहाँ पे इरेजर में फर्स्ट ऑप्शन ये है, सिलेक्ट किया, सीधा मैं इसको इरेज करना चालू कर सकता हूँ। इसके अलावा पाम एक्टिवेशन है, तो मैं कुछ भी लिख रहा हूँ और पाम टच करूंगा तो भी ये इरेजर एक्टिवेट हो जाएगा।
इसके अलावा यहाँ पे सिलेक्शन टूल दिया गया है, जितना भाग मैं सिलेक्ट करूँगा उतना भाग उड़ेगा। आप देख रहे हैं ये इरेज हो रहा है, तो इतना ही भाग सिलेक्ट किया हुआ वो यहाँ से इरेज होगा। और तीसरा ऑप्शन है क्लियर, मैं राइट क्लिक करूँगा पूरा पेज क्लियर हो जाएगा। यहाँ मैं अंडू करके इसको वापस ला रहा हूँ। तो इस हिसाब से आपको जितना चाहिए उतना आप इरेजर टूल उपयोग करके यूज़ करके अब बाकी का ज़्यादा निकाल सकते हैं। अब मैं यहाँ को हटा क्यों ना हूँ इसे वो दिखा रहा हूँ। अभी मैं सिंगल फंक्शन में हूँ तो मल्टी फंक्शन और सिंगल फंक्शन यहाँ पे है। सिंगल फिंगर टच में हूँ तो आप श्री हरि लिखा हुआ देख रहे हैं, इसको मैं ऊपर स्केलिंग देखिए, मैं इसको बड़ा कर रहा हूँ तो ये 300 परसेंट बड़ा हो गया, बराबर 300 परसेंट तक ये बढ़ा गया, लेकिन कहीं पे भी आपका पिक्सल नहीं फट रहा है। जनरली क्या होता है, जब आप छोटे से बड़ा करते हैं तब आपके पिक्सल फट जाते हैं। तो ये पिक्सल परफेक्ट डिस्प्ले है, इसकी वजह से इसका जीपीयू और सीपीयू इतना एडवांस है कि इतना फास्ट प्रोसेस करके आपको देता है। और 300 परसेंट तक ये बड़ा किया हुआ है, लेकिन एक भी पिक्सल, सिंगल पिक्सल इसमें फट नहीं रहा है। ये इसका सबसे बड़ा फायदा है। तो इस हिसाब से आप सिंगल फंक्शन और मल्टी फंक्शन यूज कर सकते हैं, सिंगल फिंगर टच और मल्टी फिंगर टच। अगर जब आप सिंगल फिंगर यूज करते हैं तो आप तीन ऑप्शंस ऐसे यूज कर सकते हैं, वो मैंने आपको दिखाया। अब मैं नेक्स्ट पेज में जा रहा हूँ तो ये आपका दूसरा पेज है, ये तीसरा पेज भी ब्लैंक है। यहाँ पे शेप्स ऑप्शन दिए गए हैं, शेप्स में जा रहा हूँ। यहाँ पे छोटे बच्चों के लिए माने के जी टू फाइव यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन डायरेक्ट दिए गए, जैसे चंदा मामा लाना है या फिर मुझे कुछ भी और देना है तो शेप्स रेडी है, सीधा मैं यहाँ से शेप्स ऐड कर सकता हूँ। और बड़े क्लासरूम्स जो है उसमें नॉर्मल शेप्स, तो मैं शेप्स में जा रहा हूँ। यहाँ पे ये सर्कल किया मैंने, तो सर्कल आपका उंगली से भी हो सकता है और पेन से भी आप सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। इसके अलावा आप यूएसपी देखेंगे तो यहाँ पे हाफ सर्कल है, तो हाफ सर्कल में आपको या तो ऊपर नहीं मिलता था या नीचे मिलता था, लेकिन इसमें पूरा कस्टमाइजेबल है। कैसे हम देख रहे हैं आपको मैं दिखाता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल ये रहा मेरा ये हाफ सर्कल, तो इसको मैं किसी भी साइड रोटेट कर सकता हूँ। आप देख रहे हैं छोटा बड़ा कर सकता हूँ, तो इस हिसाब से मैं कस्टमाइज करवा सकता हूँ। अब मुझे कुछ पढ़ाना है, जैसे मुझे लाइट जो है रिफ्लेक्ट हो रही है वो दिखाना है, तो मैं शेप में जाऊँगा, हाफ सर्कल सिलेक्ट करूँगा, इसको मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ और यहाँ पे ही शेप टूल में जाके मैं लाइन टूल में जाऊँगा तो यहाँ से मेरा प्रकाश पास हो रहा है और रिफ्लेक्शन ऑफ द लाइट यहाँ पे मैं दिखा सकता हूँ। तो इजीली मैं ये, ये, ये सब टूल्स का उपयोग करके सीधा बच्चों को सीधा पढ़ा सकता हूँ। तो आपका जो क्लासरूम है वो एकदम इजी यूज हो जाएगा। और यहाँ पे आपके पास शेप के बाजू में बैकग्राउंड जो हमने देखा, अंडू रीडू का ऑप्शन है और सिलेक्शन टूल है। अब सिंगल फिंगर टच और मल्टी फंक्शन टच में क्या हमने देखा कि जब मैं सिंगल फिंगर टच कर रहा हूँ ये पूरा पेज मूव होता है, बराबर। अब मुझे कोई पर्टिकुलर एक चीज़ मूव करनी है तो मैं क्या करूँगा, सिलेक्शन टूल में जाऊँगा, मैं ये लाइन सिलेक्ट कर रहा हूँ, उसको उठा के मैं कहीं पे भी रख सकता हूँ, लाइन को छोटी बड़ी कुछ भी कर सकता हूँ, मैं रोटेट कर सकता हूँ, मैं जो चाहूँ उसके साथ कर सकता हूँ। तो आप अगर डायग्राम बना रहे, जैसे किडनी का या हार्ट का फंक्शन पढ़ा रहे, तो आप हर एक चीज़ को इवोल्यूट करके अलग अलग करके पढ़ा सकते हो। तो बच्चों को पढ़ाने में आपको भी मजा आएगा और बच्चों को पढ़ने में भी मजा आएगा।
तो ये एक एडिशनल है, जो सिलेक्शन टूल है वो सिलेक्ट करके आप अलग अलग ऑब्जेक्ट को, एक ही ऑब्जेक्ट को अलग अलग रूप से अलग कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ अंडू और रिडू का ऑप्शन है, तो अंडू और रिडू जो पहले मैंने किया था वहां तक अंडू चला जाएगा, वन बाय वन रिडू भी हो जाएगा। तो अंडू रिडू में जनरली इसको टीचर्स रिवीजन टूल के लिए भी यूज़ करते हैं। कैसे कि जैसे मैं यहाँ खड़ा हूँ और मैंने अंडू किया तो मैं लास्ट तक अंडू कर दूंगा और फिर इसका रिमोट आता है साथ में, तो रिमोट या फिर मैं पॉइंटर लगा के ब्लूटूथ वाला सीधा नेक्स्ट नेक्स्ट करूंगा तो रीडू करता जाऊंगा, तो मैं पीछे खड़े हुए बच्चों ने क्या लिखा है, क्लास में क्या चल रहा है, सारा कुछ देख सकता हूँ और साथ में रिवीजन भी करवा सकता हूँ। तो इस हिसाब से मल्टीपल यूज इसके है। इसके अलावा ये सारे टूल हमने देख लिए। अब यहाँ पे स्विच, क्यूआर टूल्स और मेनू है। मेनू में आपको सेव का ऑप्शन मिलता है, बाकी के ऑप्शंस मिलते हैं। उसके अलावा टूल्स मेनू है। टूल्स मेनू जो है वो हमारा यूएसपी है। हमने जो OPS के फंक्शंस है मोस्टली इसमें डालने के ट्राई किए। जैसे आपको राउंड करना है, सर्कल करना है, कुछ भी करना है तो कस्टमाइज यहाँ पे सारे कुछ दिए गए हैं। तो हम आगे वो टूल्स मेनू में देखेंगे। तो अब मैं यहाँ आता हूँ, आप देखेंगे टूल्स मेनू, मैं इसको स्विच कर देता हूँ तो आपका मेनू स्विच हो जाएगा। तो ये पूरा मेनू यहाँ चला गया। अब मेनू में जाऊँगा, अभी open, save, export, insert, email, setting, about और एग्जिट, इतने ऑप्शंस यहाँ दिए गए। तो सबसे पहले मैं सेव में जा रहा हूँ। सेव में जाऊंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे तीन फॉर्मेट सेव के लिए आपको दिए जाएंगे, dot D Z D, P D F और जे पी जी। तो जब आप पढ़ा रहे हैं, बच्चे हाजिर नहीं हैं, तो आप डॉट पी डी एफ या जे पी जी में इसको सेव करके सीधा आप क्विकली उनको व्हाट्सअप, टेलीग्राम या कहीं से भी आप उसको सीधा डाल सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं। तो बच्चे सीधा वो जो क्लास पढ़े हुए हैं, आपने जो पढ़ाया हुआ है वो देख सकेंगे। इसके अलावा आजकल बहुत सारी स्कूल्स ई आर पी वगैरह यूज़ करती है, तो यहाँ पे पुश डेटा नोटिफिकेशन एनेबल है, तो सीधा आपके ई आर पी में वो चला जाएगा। पर डे आपने जो पढ़ाया हुआ डेटा है वो सीधा ई आर पी पे पुश डेटा के थ्रू चला जाएगा। तो बच्चों को क्या आज पढ़ाने में आया है वो टीचर्स को या फिर उनके पेरेंट्स को पर डे पूरा रिपोर्ट मिल जाएगा। उसके अलावा टीचर्स भी इसे सेव कर सकते हैं। तो जो तीसरा फॉर्मेट है वो इसलिए यूज होता है डॉट डी जेड डी के, इसी के Whiteboard फॉर्मेट में वो सेव हो जाता है। उससे तीन फायदे हैं। एक कि मैं अगर कल आया, एक बीस पेज का कोई पुस्तक है या एक चैप्टर है, मैं पढ़ा रहा हूँ, मुझे आगे पढ़ाना है। ट्रेडिशनल क्लासरूम में क्या होता था, जैसे मैं मैथ्स का टीचर हूँ, मेरा क्लास खत्म हो गया, मैं चला गया, तो साइंस वाला आके मैथ्स का सब कुछ इरेज कर देगा। उसके बाद कोई और आया तो वो आगे का पीरियड इरेज कर देगा। तो मुझे कल अगर रिवीजन करवाना है तो पहले से चालू करना पड़ेगा। तो यहाँ पे वो ऑप्शन आपको नहीं है, दिक्कत नहीं है, क्योंकि डी जेड डी मानी इसका खुद का फॉर्मेट है। तो कल आप यहीं से आके स्टार्ट करके आप रिवीजन करवा सकते हैं पहले तो। दूसरी चीज़ ये जो है वो आप रिवीजन के अलावा वहाँ से आगे बढ़ सकते हैं। जैसे तेरहवां पेज है, बारह पेज लिखे हैं, तेरह से मेरा बीस पढ़ाना है तो तेरह से, तेरह से बीस पेज को मैं आगे पढ़ा सकता हूँ। और तीसरी चीज़, यहाँ पे आपको यूएसबी दिए गए थ्री पॉइंट वन, आपका U S B two point zero type C है तो एक्सटर्नल हार्ड डिस्क या पेन ड्राइव में आप डेटा ले लीजिए या ड्राइव में अपलोड कर दीजिए या मेल कर दीजिए, आप यही दूसरे क्लास में जाके सीधा वो पढ़ा सकते हैं। तो आपका जो बोर्ड वर्क होता है वो 80 परसेंट तक कम हो जाता है और बच्चों को समझने में ईजी रहता है और आपकी मेहनत भी बच जाती है। और teachers day by day compare कर सकते हैं कि मैंने यहाँ ये पढ़ाया था, यहाँ ये पढ़ाया, मेरी ये गलती है, तो खुद भी इंप्रूव हो सकते हैं। तो हर किस्म से ये आपको यूजफुल होता है। इसके अलावा यहाँ पे आप अगर देखेंगे तो मेनू में ओपन का ऑप्शन है, तो आप पुराने फाइल्स यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। फिर इंसर्ट है तो इंसर्ट में आप कोई भी इमेजेस वगैरह यहाँ पे सीधा इंसर्ट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट वगैरह इंसर्ट कर सकते हैं। तो यह सारे फीचर आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। इसके अलावा मैं जो बात कर रहा था, अभी मैं मेनू स्विच कर रहा हूँ आपका, यहाँ पे ब्लैंक पेज पे आ रहा हूँ, फिर से मेनू स्विच करके यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे आपको टूल्स मेनू मिल रहा है। तो टूल्स मेनू में आपको ये नई चीज़ें हैं, रूलर, कंपास, आपका triangle, protractor, insert table, calculator, curtain, timer, calendar, camera, spotlight, split screen का ऑप्शन दिया गया है। जो लोग बोलते थे कि 20 फिंगर टच एंड्रॉइड में क्या ज़रूरत है, उसके लिए यहाँ आपको आंसर दिया गया है कि 20 फिंगर टच एंड्रॉइड में क्यों ज़रूरत है। तो ये सब टूल्स यहाँ पे दिए गए हैं, 12 टूल्स यहाँ पे एडिशनल दिए गए हैं जो आपको कोई और कंपनियाँ नहीं दे पाती है। तो मैं यहाँ से कंपास सिलेक्ट करता हूँ। ये कंपास सिलेक्ट करते ही आप देखेंगे यहाँ मेरा कंपास आ गया। यहाँ पे मुझे जितना साइज करना है इतना मैं खोलूँ इसे, और आपका शेप जो है उसमें 360 डिग्री या 180 डिग्री आपको राउंड तुरंत मिलेगा। लेकिन आपको अगर कस्टमाइज राउंड करना है, जैसे 80 डिग्री का, 154 या जो भी आप चाहे, तो कस्टमाइज राउंड यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये लाइव है, यहाँ पे आपको दिख रहा है 140, 146, 150, 160, जो भी आपको चाहिए। तो मैं 236 डिग्री का राउंड यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ, इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ। तो ऐसे कस्टमाइज आप सीधे सीधा यहाँ पे लाइन आप ड्रॉ कर सकते हैं या कुछ भी कर सकते हैं टूल्स मेनू की मदद से। तो यहाँ पे कंपास की मदद से मैंने ये राउंड किया है। अभी रूलर है तो रूलर में चला गया, कितने सेंटीमीटर की रूलर मुझे चाहिए, तो पेन टूल सिलेक्ट करके मैं यहाँ से सीधा रूलर के हिसाब से ये किया। इसको मैं एंगल क्रिएट कर रहा हूँ, आप देखेंगे मैं यहाँ पे रख रहा हूँ उसको, बराबर, ये मैं यहाँ पे रख रहा हूँ। तो सीधा आप यह देखेंगे आपका एंगल क्रिएट हो गया। अगर ये दोनों जुड़े हुए नहीं है तो सिलेक्शन टूल में जाऊंगा, कोई भी एक लाइन को मैं सिलेक्ट करूंगा और सीधा यहाँ से जोड़ दूंगा, तो आपका एंगल कंप्लीटली क्रिएट हो गया। तो इस हिसाब से आप टूल्स मेनू का उपयोग करके बहुत कुछ चीज़ें कर सकते हैं। टूल्स मेनू में गया, फिर से मैं यहाँ पे ट्रायंगल है, ट्रायंगल में गया तो ये आपका ट्रायंगल का ऑप्शन आपके सामने आ गया। इसके अलावा टूल्स मेनू में गया, यहाँ पे प्रोटेक्टर है, कितना मुझे लाइन क्रिएट करना है या क्या डिग्री पे, ये देखिए आप 57, तो मैं पेन टूल की मदद से इतना एग्जैक्ट 57 डिग्री का कोण बना सकता हूँ।
इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो टूल्स मेनू में इंसर्ट टेबल का ऑप्शन है, तो मैं आपको नए पेज में फिर से दिखाता हूँ। ब्लैंक पेज पे, न्यू पेज में आ गया मैं। यहाँ पे स्विच मेनू मैंने फिर से किया, इंसर्ट टेबल, तो टेबल पूरा लाइव रहता है। जैसे कि ये जो टेबल है वहाँ पे मुझे रो या कॉलम ऐड करना है, तो मुझे खाली यहाँ से रो या कॉलम जितने चाहूँ मैं ऐड कर सकता हूँ। फिर इसे क्लोन करना है, मानी कॉपी करना है, डिलीट करना है, कुछ भी मैं यहीं से कर सकता हूँ। अब यहाँ से कॉपी करूँगा तो ये सेम टेबल दूसरा आ गया। तो ओरिजिनल टेबल को ऐसे ही रख के मैं दूसरा काम कर सकता हूँ आराम से। इसको उठा के मैं कहीं पे भी रख दूँ, सीधा उठा के, तो यहाँ पे ये कॉपी हो गया। इसको मुझे डिलीट करना है, मैं डिलीट कर सकता हूँ। और इसके ऊपर कुछ लिखना है, जैसे मैं यहाँ पे कुछ लिख रहा हूँ, टेबल लिखना है, बराबर, जो भी मुझे लिखना है मैं यहाँ पे सीधा लिख सकता हूँ। अब ये होने के बाद यहाँ पे सिलेक्शन टूल में जाऊँगा, या मैं सिंगल टूल में भी जा सकता हूँ इसको जूम इन जूम आउट करने के लिए। तो आप देखोगे कि जितना स्केलिंग कर रहा हूँ एक भी आपका पिक्सल फट नहीं रहा है और पूरा टेबल फुल साइज में आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो यही इसकी ब्यूटी है। और ये जो ऑप्शंस है वो आपको बाकी सब में देखने को नहीं मिलते हैं। आप आगे देखेंगे टूल्स मेनू और भी ऑप्शंस हैं। जैसे मैं कॉमर्स पढ़ा रहा हूँ या कोई और चीज़ पढ़ा रहा हूँ जहाँ मुझे बार बार गिनती करने की ज़रूरत पड़ती है, तो मैं क्या करूँगा, सीधा कैलकुलेटर ऑन करूँगा, कैलकुलेटर स्क्रीन पे आ जाएगा। मैं यहाँ पे कुछ भी गिनती करूँगा, 56 इंटू ट्वेंटी, यहाँ पे आंसर आ गया। तो मैं यहाँ पे सीधा वो आंसर को मैं लिख सकता हूँ। सो, इस हिसाब से मैं पूरा कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। फिर आगे देखेंगे टूल्स मेनू में तो बचे हुए ऑप्शंस में यहाँ पे कर्टेन है। अगर कोई आंसर मुझे हाइड करना है, मैंने उनको टास्क दिया हुआ है, तो यहाँ से पूरा आंसर आपका हाइड हो जाएगा। आप कोई भी साइड इसको रोटेट कर सकते हैं। जैसे मैं नीचे से ऊपर ले जा रहा हूँ तो आधा पोर्शन दिखेगा, आधा हाइड करना है, या 80% दिखाना है, 20% हाइड करना है, जो भी है मैं यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। तो आप देख सकते हैं ऊपर का A B C D hide था, अभी दिख रहा है। उसी हिसाब से नीचे से ऊपर भी आ सकता हूँ धीरे धीरे खोलने के लिए, ये रहा। तो इस हिसाब से मैं चारों ओर से इसको कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। आप देखेंगे मैं यहाँ पे तो इनोग्रेशन करना है कुछ नया, तो ये आपको काम आएगा। यहाँ पे आपके खुद के फ़ोटोज़ आप वगैरह लगा सकते हैं। और आपको इनोग्रेशन करना है, कुछ नया करना है, तो ये हाइड करके आप ये कर सकते हैं। फिर टूल्स मेनू में जाऊँगा, टाइमर, जैसे हमने देखा यहाँ पे मैं किसी को टाइम देता हूँ, जैसे कि कोई एजुकेशन कंपटीशन चल रही है या फिर में दिक्कत हो रही है, जैसे तीस मिनट का पीरियड हो, पैंतीस मिनट में ये पूरा चीज़ दिखाना है, तो मैं मैं यहाँ से टाइमिंग कस्टमाइज़ करके मैं यहाँ से पाँच मिनट का टाइमर सेट कर सकता हूँ और स्टार्ट कर सकता हूँ। इसको मैं फुल स्क्रीन भी कर सकता हूँ, तो पूरे पेज में खाली मेरे को मुझे ये अपना टाइमर दिखाई देगा। अगर नहीं करना है तो यहाँ पे तो स्टॉप भी मैं कर सकता हूँ कहीं पे भी बीच में पाँच मिनट के टाइमर को रख के। अगर मुझे बीच में स्टॉप करना है तो मैं कहीं पे भी इसको स्टॉप कर सकता हूँ। इस हिसाब से मल्टीपल ऑप्शंस मेरे पास अवेलेबल है। और भी ऑप्शन देखते हैं। टूल्स मेनू में गया, टाइमर के साथ कैलेंडर का ऑप्शन है, कैमरा का ऑप्शन है। कैमरे कैमरा यहाँ पे इनबिल्ट नहीं दिया गया, इसका दो दूसरा मॉडल है उसमें बिल्ट इन कैमरा आ रहा है, लेकिन उसमें ज़्यादा पैसा डालने से बढ़िया है कि आप अपने हिसाब से आई बॉल, फिंगर्स या फिर कोई भी आपका Web Cam ले लीजिए। वो Web Cam जो आप यहाँ पे अटैच करेंगे उसका माइक इसके ऑडियो में भी चलेगा। हाँ, जब आप Screen Recording में जाते हैं तो आपको कॉलर माइक या 3.5 पॉइंट फाइव एम एम माइक नहीं पहनना है या 3.5 पॉइंट फाइव एम एम जैक में आपको नहीं डालना है माइक। और आप अगर चाहते हैं, यदि आप चाहते हैं कि मुझे Screen Recording में ऑडियो भी चाहिए तो आप यहाँ पे आपका Web Cam अटैच करके Web Cam को, उसका माइक को आप यहाँ पे रिकॉर्डिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा आपका स्पॉटलाइट ऑप्शन है। स्पॉटलाइट इसीलिए दिया गया है कि बच्चों का ध्यान बाहर ना जाए, कोई भी चीज़ को मुझे फोकस करवाना हो तो पर्टिकुलर वो चीज़ पे मैं फोकस करवा सकता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे रिसाइजेबल है, पूरा साइज आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। प्लस राउंड जो शेप है उसको मैं स्क्वायर या ट्राइंगल या स्टार में सिलेक्ट करके अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। इसके अलावा मेरा खुद का फ़ोटो, पिक्चर वगैरह रख के मैं खुद ही उसे कस्टमाइज़ करके ओपेसिटी, ओपेसिटी उसको डाउन करके कुछ भी मेरा कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। यहाँ पे क्लोज करके मैं वापस अपने स्क्रीन में आ गया। अब इसके अलावा आप देखते हैं तो टूल्स मेनू में यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन है। तो जो लोग बोलते थे कि 20 फिंगर टच जो है वो एंड्रॉयड में क्या काम है, उनको यहाँ पे देखना चाहिए कि जो ओरिजिनल 20 फिंगर टच है वो यहाँ पे कैसे यूज़ हो सकता है। तो अगर मैं चार अलग-अलग लड़कों को बुलाना चाहता हूँ, चार अलग-अलग सम करवाना चाहता हूँ या फिर कोई गेम खिलवाना चाहता हूँ, कुछ भी करना चाहता हूँ, तो यहाँ से मुझे ऑप्शंस दिए गए हैं। उसमें पहला ऑप्शन है कितने स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन है, वहाँ पे कितने स्क्रीन स्प्लिट करने हैं, 2 3 4। तो मैं यहाँ पे 2 पार्ट में, 3 पार्ट में, 4 पार्ट में स्प्लिट स्क्रीन कर सकता हूँ। 4 पार्ट में मैंने स्प्लिट स्क्रीन किया, उसमें मुझे बैकग्राउंड कलर पूछ रहा है, मैंने ये ग्रीन बैकग्राउंड सिलेक्ट करके सिलेक्ट कर दिया। तो आप देख रहे हैं ये अपने आप 4 भाग में डिवाइड हो गया। अब ये 4 भाग में डिवाइड होने से फ़ायदा क्या मिलेगा कि मैं यहाँ का जो राइटिंग है वहाँ नहीं जाएगा, वहाँ वाला राइटिंग यहाँ नहीं आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ से वहाँ नहीं जा रहा है, मैं कितना भी करूँ वो नहीं जा पाएगा। और कस्टमाइज कलर है, जैसे यहाँ पे रेड कलर सिलेक्ट कर लिया, यहाँ पे लिखा तो इसका कलर ब्लैक हो गया, इसका रेड हो गया।
इसके अलावा यहाँ ब्लू कलर का ऑप्शन है तो ब्लू हो गया। तो इस हिसाब से मैं मल्टीपल कलर से भी लिख सकता हूँ। यहाँ पे इरेजर टूल दिया गया है, अगर कुछ गलत हो गया तो मैं इरेज भी कर सकता हूँ। तो इस हिसाब से पूरा कस्टमाइज कर सकता हूँ। तो चार बच्चों को अलग अलग बुला के पांचों फिंगर से आप लिखवा सकते हैं। तो जो लोग बोलते हैं कि यार एंड्रॉइड में ट्वेंटी फिंगर टच क्या काम है, तो उनको मैं दिखाना चाहता था ये ट्वेंटी फिंगर टच का ओरिजिनल काम है। तो आप मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं और आप मल्टीपल यूज़ करके इसको इस हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। जब मैं इसको क्लोज करने जाऊंगा, दोनों साइड क्लोज का ऑप्शन है। जैसे ही मैं क्लोज करने जाऊंगा मुझे पूछेंगे कि आपको क्लोज करना है, are you want to sure, और यहाँ पे आपको दूसरा ऑप्शन पूछेंगे you want to save the file. अगर मैं कंफर्म करूँगा तो ये फाइल सेव हो जाएगी, मैं एग्जिट करूँगा तो मैं यहाँ से बाहर निकल जाऊँगा, मेरे मेन पेज में वापस आ जाऊँगा। तो इस हिसाब से मल्टीपल ऑप्शंस यहाँ पे आपको टूल्स मेनू में दिखने चाहिए। तो ये पूरा अपना टूल्स मेनू है जिसमें बारह ऑप्शंस हमने देखे। उसके अलावा क्यूआर कोड है, तो क्यूआर कोड में भी दो ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। और अगर आप देखेंगे तो ये जो क्यूआर कोड है वो जनरेट होके हमारे क्लाउड में सेव होता है। तो जब आप तीन थर्टी परसेंट से लेके थ्री हंड्रेड परसेंट तक जाते हैं तो ये आप जूम इन जूम आउट करते हैं, वही क्वालिटी आपको आपके मोबाइल में दिखने को मिलेगी। तो जो यहाँ पे आपको स्पीड में दिख रहा है वो वहीं पे आपको आपके मोबाइल में भी सेम क्वालिटी में देखने को मिलेगा। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इसको शेयर ऑल और करंट पेज दोनों ऑप्शन है, तो मैं शेयर ऑल पे क्लिक करता हूँ, ये लोड हो रहा है। एक बार लोड होने के बाद ये क्लाउड पे चला जाएगा, क्यूआर कोड यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। तो जैसे ही क्यूआर कोड अपलोड हो गया, आप क्यूआर कोड स्कैन कीजिए, जो क्वालिटी तीन थर्टी परसेंट से थ्री हंड्रेड परसेंट का है वही आपके मोबाइल में दिखेगा। क्यों? क्योंकि आजकल के सारे मोबाइल जो है वो टच वाले हो गए, और टच मोबाइल में आप जब जूम करने जाएंगे तो बाकी सबका जो कंटेंट अवेलेबल है वो फटेगा, इसमें आपको वो कोई भी चीज़ दिखाई नहीं देगी क्योंकि आपका पिक्सल परफेक्ट डिस्प्ले से ये जनरेट हुआ है। आप देख सकते हैं पाँच मिनट का टाइमर मैंने लगाया था, उसमें से लास्ट पाँच सेकंड बची थी, ये आवाज़ करना चालू कर दिया। मैं यहाँ से स्टॉप कर सकता हूँ और यहाँ पे मैं जो साउंड है वो भी कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। तो इस हिसाब से पूरा यूटिलाइजेशन आप पूरा बोर्ड का यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। इसके अलावा क्यूआर कोड के साथ में यहाँ पे पासवर्ड का ऑप्शन भी है, तो मैं पासवर्ड जनरेट कर रहा हूँ तो यहाँ पे आपको पासवर्ड भी देखने को मिल जाएगा। तो दोनों हिसाब से मैं क्यूआर कोड और पासवर्ड जनरेट करके सीधा ये चीज़ बच्चों को शेयर कर सकता हूँ। इस हिसाब से हमारा जो Whiteboard है वो बाकी Whiteboard से काफ़ी अलग है और एडवांस फीचर से लोडेड है। तो आपको यहीं पे इतने ऑप्शंस मिल जाएंगे कि आपको OPS के पार्ट में जाने का ज़रूरत नहीं है। फिर भी अगर आप एआई फंक्शंस यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि आपने हेलो लिखा हाथ से और वो कन्वर्ट हो जाता है टेक्स्ट में, बराबर। उसके अलावा आपके पास सारे कुछ ऑप्शंस है जो कस्टमाइजेबल है, तो वो हमारा खुद का सॉफ्टवेयर हमने डिज़ाइन किया है विंडोज़ में, तो आप उसके साथ भी जा सकते हैं। उसमें भी आपके जैसे हमारी जो स्क्रीन साइज़ है वो पचपन, पैंसठ, पचहत्तर, पचासी, पचानवे सारी साइजेस अवेलेबल है। उसी तरफ से उसी हिसाब से आपके OPS में भी अलग-अलग ऑप्शंस अवेलेबल है, I three, I five, I seven, I nine. तो यहाँ तक भी आपने देखा कि पूरा हमारा वाइट का फीचर्स यहाँ पे यूज होता है। इस हिसाब से ये पूरा डिज़ाइन स्ट्रक्चर डिज़ाइन हुआ है। धन्यवाद।